दोस्तों YouTube Shorts पर फरवरी 1st 2023 से ads चलना स्टार्ट हो चुके हैं और स्पेशली वो YouTubers जिनके चैनल monetize है अगर आप उनकी short videos देखेंगे तो YouTube ने इस article में बहुत detail से बताया है कि उनकी short videos पर भी आपको ads देखने को मिलेगे जिनका revenue उनके YouTube Studio के analytics में उनको show होगा ये तमाम चीज़ें और स्पेशली वो YouTubers जिनके चैनल अभी तक monetize नहीं हुए उन्हें YouTube Shorts की monetization के लिए कौन सी policies follow करना पड़ेंगी इसकी भी detail YouTube ने बताई है ये तमाम details आपके साथ share करूँगा अगर आप एक short creator है आपका channel अगर monetize है या नहीं है इस video को end तक watch कीजेगा इसमें कुछ ऐसे points आपके साथ share करने लगा हूँ जो पहले आप नहीं जानते होंगे YouTube Shorts की monetization से related video को end तक watch कीजेगा आगे बढ़ने से पहले कल के promotion में करेंगा आपको वीडियो के description में मिल जाएगा इनको जाकर दिल से support करें next participation के लिए video को end तक watch करके like और एक प्यारा सा comment ज़रूर कीजेगा दोस्तों सबसे पहली बात करते हैं उन creators के लिए जिनके Shorts channel अभी तक monetize नहीं है कि policies that apply to YouTube Shorts monetization अगर आप इसके उपर click करेंगे तो यहाँ पर देखें कि YouTube ने एक article दिया है कि ineligible short views वो कौन से short videos के views होंगे जिनको YouTube Shorts की monetization के लिए consider ही नहीं किया जाएगा यहाँ पर बहुत details से YouTube ने लिखा है कि वो Shorts videos जो आप किसी TV serial से या किसी दूसरे का content without अपनी creation उसमें add की अपने channel पर upload कर देंगे और उन पर अगर आपके channel पर 10 million views complete हो जाएंगे तो वो Shorts की monetization के लिए consider नहीं किये जाएंगे आपको YouTube Shorts monetization policy 2023 की details जानना बहुत ज़रूरी है इन details का link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा यहाँ से आप इसकी details read करें समझें फिर अपने channel के उपर short videos upload करें ताकि आपको short videos की monetization की detail भी पता हो उसके बाद आप अपने channel के shorts को monetize कर सकते हैं अब वो YouTuber जिनके channel monetize हैं वो अगर अपनी short videos upload करते हैं तो उनको कितने views पर कितने dollar मिलेंगे या उनकी जो short videos की earning होगी वो उनको कहां पर show होगी आपको अपने white studio की mobile application में लेकर चलता हूँ वहाँ पर ये details आपको बताऊंगा दोस्तों ये white studio की mobile application का analytics आपके सामने हैं जहां पर आपको YouTube की short videos का revenue show होगा अब जैसे ही वो YouTube जिनके channel monetize हैं अपने short videos का analytics open करके या अपने channel का overall analytics open करके अपने revenue में जाते हैं तो यहाँ पर shorts में बहुत कम उनको RPM show हो रहा है कि 1000 views पर उनको कितने dollar मिलेंगे इसकी एक reason है जैसे ये मेरे पास अभी 0-4 है और कुछ लोगों के पास इसमें होगा तो points में कुछ dollars होंगे या points में कुछ cents होंगे इसकी reason यहाँ पर YouTube ने लिखिया कि these numbers may change as short videos ads are introduced in February के जो short videos पर ads चलना स्टार्ट हुए है वो फरवरी से ही चलना स्टार्ट हुए है और अभी सिर्फ दो ही दिन गुजरे है जैसे जैसे ये date गुजरती जाएगी यहाँ पर यह जो numbers है ना RPM के जो 1000 views पर कितना revenue कितना dollar मिलेंगे यह increase होते जाएंगे जैसे जैसे आपकी videos पर ads चलेंगे आपकी videos जैसे जैसे फरवरी के मंत में या next मंत में जाएंगी यहाँ पर यह numbers change हो जाएंगे इनको देखकर परिशान नहीं हो अपने चैनल पर short videos अपलोड करें ताकि आपकी short videos से भी आपको earning हो सके Thank you